धू कर तमाम मकान जल रहे हैं, रिहायशी इमारतें जल रही हैं, हर चीज को निशाना बना रहा है रूस। गांव हो या फिर शहर, हर जगह पर वो केवल तबाही देखना चाहता है और उसकी तस्वीर अब यूक्रेन से धीरे धीरे सामने आ रही है, क्योंकि आज बारहवां दिन हो चला है और जंग अब महाजंग में तब्दील होती हुई जो तबाही से महातबाही की ओर आगे बढ़ रही है। तस्वीरें आप देखिए, बसों को भी नहीं छोड़ा गया है, पेड़ पेड़ पौधे सब कुछ जलकर खाक हो गए हैं और किस तरीके से शीशे टूटे हुए हैं, क्योंकि लगातार धमाके वहां पर किए जा रहे हैं और यूक्रेन की धरती अब दहल उठी है। उसकी कुछ तस्वीरें लगातार बारहवें दिन भी निकलकर सामने आ रही हैं। रात को भी कुछ ऐसा ही मंजर देखने को मिला। और रूसी सैनिकों के ताबड़तोड़ हमले के बीच यूक्रेन के राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की ने पश्चिमी देशों को चेतावनी दी है। उन्होंने कहा है कि रूस लगातार उसके सैन्य ठिकानों पर हमले की धमकी दे रहा है, लेकिन पश्चिमी देश खामोश बैठे हुए हैं। पश्चिमी देशों पर ज़ेलेंस्की अब भड़क गए हैं। यूक्रेन का साथ नहीं देने का आरोप उन्होंने पश्चिमी देशों पर लगा दिया है। पश्चिमी देश हैं पोलैंड, लाटविया, एस्टोनिया, ये तमाम पश्चिमी देश हैं। हंगरी, रोमानिया, तमाम पश्चिमी देश हैं जिन पर अब आरोप लग रहा है। यहां पर हमले में आम नागरिक मारे जाएंगे, ये कहा गया है ज़ेलेंस्की की ओर से।
Бити ще більше. На завтра Росія офіційно анонсувала обстріл нашої території, наших підприємств оборонного комплексу. Більшість побудовані десятиліття тому, ще радянською владою, побудовані у містах. А зараз вони посеред звичайного міського середовища. Там працюють тисячі людей, сотні тисяч живуть поряд. І це вбивство, свідоме вбивство. І я не почув.
और रूस यूक्रेन के बीच 12 दिनों से जंग लगातार जारी है। रूस हर हाल में कीव पर कब्जा करना चाहता है। इस बीच अमेरिका के एक अधिकारी ने बड़ा दावा किया है। उन्होंने कहा है कि युद्ध में रूस सीरिया के लड़ाकों की भर्ती कर रहा है ताकि कीव पर कब्जा किया जा सके। ये अमेरिका का बड़ा दावा है, वहां के यूएस अधिकारी का बहुत बड़ा दावा है, जहां पर उन्होंने ये कहा है कि जंग में सीरिया के लड़ाकों को शामिल कर रहा है रूस, यानी कि सीरिया एक तरीके से समर्थन भी दे सकता है, क्योंकि अगर रूस के लड़ाकों को, रूस के लड़ाकों के साथ साथ सीरिया के लड़ाकों को वो शामिल कर रहा है, यानी सीरिया का समर्थन यहां पर रूस को साफ संदेश देता हुआ। और लगातार उसकी ओर से कोशिश है कि उसकी जो संख्या है, सैन्य संख्या, वो बड़ी बढ़ती जाए, उसके जो सैन्य हथियार है उनकी ताकत लगातार बढ़ती जाए, इसलिए अब सीरिया के लड़ाकों को भी भर्ती करना उसने शुरू कर दिया है। और बड़ी खबर, रूस और यूक्रेन के बीच छिड़ी जंग पर पूरी दुनिया पर अब परमाणु युद्ध का खतरा मंडराने लगा है। वो इसलिए क्योंकि यूक्रेन के दो न्यूक्लियर पावर प्लांट पर कब्जे के बाद अब रूस की नजर वहां के तीसरे परमाणु प्लांट पर है। इस बात का डर खुद यूक्रेन के राष्ट्रपति Volodymyr Zelensky ने जताया है, जिनका यह कहना है कि रूस पर यूरानोक्रांस्क परमाणु पावर प्लांट पर कब्जे की फिराक में वो है जो यूक्रेन का दूसरा सबसे बड़ा पावर प्लांट है। रूस पहले ही उत्तरी यूक्रेन के चेरनोबिल परमाणु प्लांट और यूक्रेन के सबसे बड़े ज़ापोरिजिया न्यूक्लियर पावर प्लांट पर कब्जा कर चुका है।